तो इस वीडियो में हम बात करेंगे JOINS के बारे में, है ना। और SQL में अगर आपने JOINS नहीं सीखा तो इसका मतलब कुछ नहीं सीखा, हाँ, क्योंकि JOINS एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है होता है SQL में। और आप जब किसी रियल टाइम प्रोजेक्ट पर काम करोगे तो JOINS तो पक्का यूज़ होगा, क्योंकि जो डेटा होता है वो किसी एक टेबल में नहीं होता, वो मल्टीपल टेबल्स में स्टोर होता है और उसके हम लोग उसके लिए हम लोग JOINS को यूज़ करते हैं। और अगर आप फर्स्ट टाइम JOINS सीख रहे हो SQL में तो ट्रस्ट मी ये वीडियोज़ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग पूरा बेसिक से कवर करेंगे कि जॉइन क्या होता है, आ, कितने टाइप्स के जॉइन होते हैं, कौन सा जॉइन कब यूज़ करते हैं, उसका Syntax क्या होता है, उसको कैसे यूज़ करते हैं SQL के अंदर, तो उसके Example भी हम लोग SQL में देखेंगे और सारी चीज़ें हम लोग एक स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे इस वीडियो में। तो जो वर्ड है जॉइन, उसका मतलब ये होता है कंबाइन, है ना, किसी चीज़ को जोड़ना, उसको हम लोग जॉइन बोलते हैं। तो SQL में जब जॉइन की बात करते हैं तब हम लोग किसी दो या उससे ज़्यादा टेबल को जॉइन करते हैं, आ, मतलब कंबाइन करते हैं। और ये कॉम्बिनेशन, ये जो कंबाइन करते हैं हम लोग, ये किसी कॉमन कॉलम्स के ऊपर करते हैं। तो सपोज करते हैं दो टेबल है मेरे पास, टेबल ए और टेबल बी। अगर इन दोनों टेबल्स को मुझे कंबाइन करना है SQL के अंदर, मतलब ज्वाइन करना है, तो इन दोनों के अंदर कोई ना कोई दो कॉलम कॉमन होने चाहिए, मतलब सेम वैल्यूज़ जो इस कॉलम के अंदर है वो सेम वैल्यूज़ दूसरे वाले टेबल में भी होनी चाहिए, तभी मैं इस टेबल को ज्वाइन कर सकता हूँ, अदरवाइज नहीं। ठीक है, तो अगर आप इसका बाय डेफिनेशन देखते हो तो a join clause is used to combine data from two or more tables based on related column between them. ठीक है, आ, इसको थोड़ा सा और हम लोग Example के थ्रू समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हो कि how much amount was paid by customer Madan and what was the mode and payment date. ठीक है, तो इस क्वेश्चन में जाने से पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि ये स्लाइड में है क्या। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसमें एक डेटाबेस है, ठीक है, उसके अंदर टोटल चार टेबल है। जो सबसे पहली टेबल है वो आपकी कस्टमर टेबल है, दूसरी पेमेंट, तीसरी आपकी एड्रेस टेबल है और जो फोर्थ है वो आपकी कंट्री टेबल है। ठीक है, ये चारों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं किसी ना किसी कॉलम, कॉमन कॉलम्स के साथ। ठीक है, अब हमारा क्वेश्चन देखो आप, उसमें कस्टमर का नाम दिया है, इसका मतलब फर्स्ट नेम होगा, कस्टमर टेबल से उठाया है। उसके अलावा जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो है कि कितना अमाउंट पे किया है, किस मोड से किया और पेमेंट डेट किया है। तो अगर आप ये देखोगे तो ये पेमेंट टेबल के अंदर ये सारा डिटेल है। तो अगर मैं इन दोनों टेबल को किसी तरह जोड़ दूं तो मुझे कस्टमर नेम के सामने वो सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। तो एक स्टेप हम लोग और जाते हैं और दोनों टेबल्स को देखते हैं कि उसके अंदर वैल्यूज़ कैसे हैं। ठीक है, तो अभी आपके सामने दोनों टेबल्स आप देख सकते हो। तो जो ऊपर वाली टेबल है वो आपकी कस्टमर आईडी टेबल है, कस्टमर टेबल है, और जो नीचे आपको डेटा दिख रहा है जो टेबल है वो आपकी पेमेंट टेबल है। ठीक है, कस्टमर टेबल में देखो आप कस्टमर आईडी है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है और एड्रेस आईडी है। चार कॉलम्स थे, चार कॉलम्स यहाँ पे हैं। पेमेंट के अंदर भी चार कॉलम्स थे आपके पास, कस्टमर आईडी, अमाउंट, मोड और पेमेंट डेट। तो वो चार कॉलम्स यहाँ पे भी है। अब जो क्वेश्चन है आप राइट साइड में देख सकते हो कि कस्टमर मदन के बारे में पूछा है ना, तो आप देखो जो फर्स्ट टेबल में देखो फर्स्ट नेम मदन आ रहा है, उसका कस्टमर आईडी है टू, ठीक, उसको पूरा हम लोगों ने रेड में हाईलाइट कर रखा है। अब आप सेकंड टेबल में आ जाओ, कस्टमर आईडी टू, उसके अगर आगे आप जाओगे तो उसमें अमाउंट, मोड और पेमेंट तीनों चीज़ आपको एक साथ मिल जाएगी।
है ना। तो हम लोगों ने क्या किया, फर्स्ट नेम से देखा कि कस्टमर का आईडी क्या है और आईडी दोनों कॉलम में कॉमन था, है ना। तो वहाँ से हम लोगों ने बाकी वैल्यूज़ को भी फाइंड आउट कर लिया। और यहाँ पे अगर हम लोग ज्वाइन करेंगे तो कस्टमर आईडी दोनों टेबल में कॉमन है, तो अगर इन दोनों टेबल को मुझे ज्वाइन करना है तो मैं कस्टमर आईडी के साथ दोनों टेबल को ज्वाइन कर सकता हूँ, ठीक है। अब वो कैसे करना है, वो कैसे होता है, कौन से टाइप का ज्वाइन करना है, वो सब फिर अभी हम लोग आगे देखते हैं। तो अभी आप देख सकते हो कि कितने टाइप्स के ज्वाइन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ हाई लेवल बताया कि इतने टाइप्स के होते हैं और इनका डेफिनेशन और इनका डिटेल अभी हम लोग आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे। तो सबसे पहला हम लोग का जो ज्वाइन है वो है inner join, ठीक। दूसरा जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला ज्वाइन है वो है लेफ्ट, उसके बाद right join और फुल ज्वाइन। तो ये जो left join है इसको हम लोग left outer join भी बोलते हैं, right join को राइट outer join भी बोलते हैं और फुल ज्वाइन को full outer join भी बोलते हैं। नीचे जो आपको ये चार डायग्राम दिख रहे हैं इसको वेन डायग्राम बोलते हैं, ठीक है। इसको भी अभी हम लोग एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इनर JOINS के बारे में। तो inner join आपको हेल्प करता है दो टेबल के बीच में कॉमन वैल्यूज़ देने के लिए, ठीक है। तो इसको हम लोग पहले वेन डायग्राम की हेल्प से समझ लेते हैं और वेन डायग्राम को आप माइंड में सेटअप कर लो ताकि आपको विजुअलाइजेशन करने में ईजी होगा। तो आप सबसे पहले देख सकते हो दो टेबल है मेरे पास सर्कल में, एक टेबल ए एक टेबल बी। तो जब दोनों सर्कल को हम लोग पास लाते हैं, जो कॉमन एरिया है ना दोनों सर्कल का, उसको वो रिप्रेजेंट करता है आपका inner join. कॉमन एरिया का मतलब दो टेबल के बीच में जो कॉमन एलिमेंट्स आएंगे, वैल्यूज आएंगी, उनको हम लोग inner join के थ्रू पुल कर सकते हैं, ठीक है। अब राइट साइड में आप Example देख सकते हो inner join का। यहाँ पे विजुअली इसको दिखा रहे हैं हम लोग कि दो टेबल्स है हमारे पास, तो इसको हम लोग थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने वीडियो पॉज कर दिया। अभी आप देख सकते हो मेरे पास एक टेबल है जिसके अंदर तीन वैल्यूज़ हैं, वन टू थ्री, और उसके बाद उनकी रिस्पेक्टिव वैल्यू है X one X two X three, ठीक। तो एक टेबल बी है मेरे पास जिसके अंदर वन टू फोर है, थ्री नहीं है मेरे पास, और इसमें वैल्यू है वाई वन वाई टू और वाई फोर। अगर अब इन दोनों का मैं inner join करूंगा ना, तो इन दोनों में जो कॉमन एलिमेंट्स है वही मेरे पास आउटपुट में आएगा, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, वन दोनों टेबल में है तो वन आएगा, टू जो है वो दोनों टेबल में है तो टू आउटपुट में आएगा, मगर थ्री दोनों टेबल में नहीं है और राइट साइड में जो फोर है वो भी दोनों टेबल में नहीं है, है ना, तो ये आउटपुट में नहीं आएगा। अब इसको आप अगर प्ले करके देखोगे तो अब आप आउटपुट देख सकते हो, वन आया टू आया, उसका रिस्पेक्टिव वैल्यू था एक्स वन एक्स टू, और जो दूसरे टेबल था उसमें रिस्पेक्टिव वैल्यू था वन और टू का वाई वन और वाई टू। तो ये जो ज्वाइन करके हम लोग लेके आए ये वैल्यूज़ को, इसको inner join बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो I hope यहाँ से थोड़ा क्लियर होगा। अभी इसको थोड़ा सा और एक स्टेप आगे ले जाते हैं। अगर आपको अभी भी क्लियर नहीं हुआ तो प्रैक्टिकली इसको हम लोग करके देखते हैं। उससे पहले ये देख लेते हैं कि इसका Syntax क्या होता है, मतलब इसको कैसे हम लोग ज्वाइन JOINS को कैसे SQL में अप्लाई करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आप inner join का Syntax देख सकते हो।
सबसे पहले हम लोग लिखते हैं सेलेक्ट कॉलम के नाम, जैसे अभी तक करते आए हैं, फ्रॉम टेबल का नाम। अब यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए ऑब्वियस सी बात है एक से ज़्यादा टेबल होना चाहिए, है ना। तो सबसे पहले हम लोगों ने टेबल का नाम लिखा तो टेबल ए बोल रहे हैं उसको। उसके बाद आप ज्वाइन का टाइप स्पेसिफाई करते हो। सभी ज्वाइन में जितने भी तरह के JOINS होते हैं सब में सेम सबका Syntax ही सेम होता है, सिर्फ यहाँ पे जो आप ज्वाइन का नाम दिखते हो ना, इसी से वो ज्वाइन का टाइप डिफाइन होता है। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ inner join, inner join किसके साथ करना है, टेबल बी के साथ करना है। कैसे करना है तो फिर वो हम लोग नीचे वाली लाइन में बताते हैं। On table A dot column का नाम is equals to table B dot column का नाम। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना कि दोनों कॉलम के नेम सेम होने चाहिए। अगर यहाँ पे आप सपोज करो कॉलम है कस्टमर आईडी, तो table A dot customer ID is equals to table B dot customer ID. अगर दोनों कॉलम में वैल्यू सेम नहीं है तो फिर वो ज्वाइन काम नहीं करेगा, है ना, आपको आउटपुट में कोई रिजल्ट नहीं आएगा। और ये जो inner join लिखा हुआ है, यहाँ पे आप जैसे टेबल ए और टेबल बी लिखा हुआ, अगर इन दोनों को चेंज कर दूँ मैं, मतलब टेबल बी पहले लिख दूँ और टेबल ए बाद में लिख दूँ, तब भी मेरा आउटपुट सेम रहेगा, क्योंकि हम दोनों टेबल से कॉमन एलिमेंट्स उठा रहे हैं। ठीक, तो कॉमन है तो चाहे आप पहले किसी को भी लो, आपका रिजल्ट सेम आएगा। अब इसका Example हम लोग एक बार SQL में चल के देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे पास एक टेबल है कस्टमर नाम की, जिसमें कस्टमर आईडी है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है और एड्रेस आईडी है। और एक और टेबल है मेरे पास जिसका नाम है पेमेंट। अब इसको करते हैं रन। तो आप देख सकते हो पेमेंट के अंदर जो पेमेंट टेबल है उसके अंदर भी कस्टमर आईडी है, उसके बाद अमाउंट है, उसके बाद मॉड है। तो मॉड में आपको बताएगा कि किस तरीके से आपने पैसा ट्रांसफ़र किया है, कैश, क्रेडिट कार्ड या मोबाइल पेमेंट से। और लास्ट है आपके पास पेमेंट डेट, आपने किस डेट को पेमेंट किया, ठीक। अगर आप ये दोनों टेबल को मुझे ज्वाइन करना है inner join की हेल्प से, तो इसमें जो कॉमन आईडी है, मतलब कॉमन जो कॉलम है जिसके मैं साथ ज्वाइन कर सकता हूँ वो है कस्टमर आईडी। तो मेरे पास दो टेबल है, कस्टमर और पेमेंट। अब उन दोनों को ज्वाइन करते हैं। तो मैं लिखता हूँ सेलेक्ट सब कुछ फ्रॉम कस्टमर टेबल, और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एज सी। अब ये जो एज सी लिखा हुआ है, इसको हम लोग जो एज लिखा हुआ है इसको एलियास बोलते हैं SQL में, और ये आपको एक तरह का एक टेम्परेरी नेम देने का काम करता है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि बार बार कस्टमर कस्टमर इतना बड़ा नाम लिखूं, है ना। तो उसके लिए मैं सिर्फ सी लिख रहा हूँ, तो उससे रिप्रेजेंटेशन थोड़ा ईजी हो जाता है उसको लिखना। और यहाँ पे हम लोग को ज्वाइन करना है inner join, तो मैं इसको बोलूँगा inner join कर दो आप। टेबल बी का नाम देना होगा, तो टेबल बी है मेरा कौन सा, पेमेंट, पेमेंट के ऊपर करना है, और इसको मैं बोल देता हूँ एस पी। ठीक, आप कोई भी नाम दे सकते हो, मैं एक सिंगल वर्ड का दे रहा हूँ, अल्फ़ाबेट का। उसके बाद कैसे ज्वाइन करना अब आपको वो बताना है। मैंने बता दिया ज्वाइन का टाइप inner join है, कैसे करना है वो मैं बता रहा हूँ आपको। आप लिख सकते हो C dot customer underscore I D is equals to P dot customer underscore I D. ठीक है, इन दोनों पे मुझे ज्वाइन करना है। स्टार का मतलब ज्वाइन करने के बाद मुझे सारे कॉलम्स चाहिए दोनों टेबल से। ठीक है, इसको करते हैं ज्वाइन।
अब आप आउटपुट में देखो सिर्फ दो रोज ऑफ डेटा आ रहा है, सिर्फ दो रो आ रही हैं, वन जो कि कस्टमर आईडी है वन, कस्टमर आईडी है टू। क्योंकि जो आउट जो आपके पास दूसरा टेबल है, यहाँ से आप देख सकते हो दूसरा टेबल स्टार्ट हो गया है, कस्टमर आईडी, अमाउंट, मॉड, है ना, और उसके बाद अगर आप राइट साइड में जाओगे तो पेमेंट डेट। तो ये चार कॉलम्स आपके table number two payment table से आए हैं। तो यहाँ पे सिर्फ दो रोज ऑफ डेटा इसलिए आ रहा है क्योंकि दोनों टेबल में सिर्फ दो ही कस्टमर हैं जो कि कॉमन है, कस्टमर आईडी जिसका वन है और कस्टमर आईडी जिसका टू है। बाकी दोनों टेबल में अलग अलग कस्टमर आईडी के कस्टमर्स हैं, इसलिए inner join में वो डेटा यहाँ पे नहीं आ रहा है। ठीक, तो इस तरह से हम लोग inner join का यूज़ करते हैं। हाँ, अगर आपको इस केस में सपोज करो सारा रोज़ डेटा नहीं चाहिए, आपको कुछ ही रोज़ चाहिए, तो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हो, जैसे हम लोग पिछले प्रीवियस वीडियोस में देखा है। इसके अलावा अगर आपको कोई कंडीशन लगाना है या ग्रुप बाई लगाना है या आपको वेयर क्लॉज लगाना है तो वो सब आप एज इट इज़ कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप ज्वाइन के साथ वो सारी कंडीशंस को यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो जैसे अगर मुझे कोई एक सपोज करो एक ही एक कॉलम उठाना है, तो मैं जैसे लिखता हूँ C dot C dot first underscore name, ठीक, और पेमेंट से मुझे चाहिए पी डॉट अमाउंट और मैं बोल देता हूँ पी डॉट मोड। ठीक, इसको करते हैं रन। तो अब आप देख सकते हो आउटपुट में पास सिर्फ तीन कॉलम्स आ रहे हैं, फर्स्ट नेम, अमाउंट और मॉड, है ना, क्योंकि यहाँ पे मैंने स्पेसिफाई कर दिया है, इससे पहले हम लोगों ने स्टार लिखा था। और दूसरा चीज़ यहाँ पे सी डॉट मैंने क्यों लिखा है या पी डॉट क्यों लिखा है, वो इसलिए लिखा है ताकि आ, इससे दो चीज़ होता है। एक तो डेटाबेस जो एसक्यूएल है उसको समझ में आएगा कि ये जो कॉलम है ये कौन से टेबल से उठाना है। अभी तो चलो दोनों टेबल में यूनिक कॉलम्स के नाम है, बट फ्यूचर में ऐसा हो सकता है कि सेम नाम अलग अलग टेबल में हो, है ना। तो उसके लिए हम लोग स्पेसिफाई करेंगे कि भाई तू कस्टमर से ही फर्स्ट नेम को उठाना, पेमेंट से ही अमाउंट को उठाना और पेमेंट से ही मोड को उठाना। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि कल को आपका कोड कोई दूसरा बंदा देखता है या दूसरा बंदा उस कोड पे काम करता है तो उसको समझ में आएगा आप कौन से टेबल से कौन सा कॉलम से उठा रहे हो। ठीक है, तो उसकी भी लाइफ ईजी हो जाएगी। तो ये एक तरह का स्टैंडर्ड मतलब तरीका होता है एसक्यूएल कोड लिखने का। अब देख लेते हैं और कौन कौन से टाइप्स के SQL JOINS होते हैं। अब inner join के बाद आप जो एक और सबसे ज़्यादा यूज़ करोगे ज्वाइन, वो है left join, है ना। तो आप most of the time actually inner join और left join के साथ ही काम करोगे। ठीक, तो left join क्या होता है, तो left join में आपको वो सारा डेटा मिलता है जो कि लेफ्ट टेबल में है, है ना, और वो मैच करता है अगर राइट टेबल से। अगर राइट टेबल से मैच नहीं करता तो वो आपको नल वैल्यूज़ दे देगा, मगर लेफ्ट टेबल का आपको सारा डेटा आउटपुट में मिलेगा ही मिलेगा। आप इसको वेन डायग्राम से भी समझ सकते हो। नीचे टेबल ए है, टेबल बी है, बट टेबल ए का सारा डेटा कलर्ड है, इसका मतलब आपको टेबल ए के सारी वैल्यूज़ आउटपुट में मिलेगी। ठीक है, अगर इसको हम लोग इस डायग्राम की हेल्प से सीखें तो अभी मैं इसको पॉज कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो left join में मेरे पास लेफ्ट साइड तीन तीन रोज ऑफ डेटा है, जिसमें वन है, टू है, थ्री है, तीन वैल्यूज़ हैं। राइट टेबल की अगर मैं बात करता हूँ तो उसमें वन है, टू है, फोर है, थ्री नहीं है। ठीक है, और हम लोग क्या कर रहे हैं अभी left join कर रहे हैं। तो आउटपुट में होगा क्या, टेबल ए के तो सारी वैल्यूज़ आएगी वन टू थ्री, मगर टेबल बी से वो वही वैल्यूज़ उठाएगा जो टेबल ए में कॉमन है, जैसे कि वन है दोनों में है, टू दोनों में है, मगर फोर नहीं है, तो ये फोर को आउटपुट में नहीं उठाएगा। ठीक है, इसका एक बार प्ले करके देख लेते हैं।
तो आप देखो ये हो गया ज्वाइन, और यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हो, वन आया, टू आया, थ्री आया। ये टेबल ए में थे, मतलब लेफ्ट टेबल में सारा कुछ था। राइट में आपके पास फोर था, वो आउटपुट में नहीं है क्योंकि वो लेफ्ट टेबल में ही नहीं है। तो जो लेफ्ट टेबल में नहीं वो राइट से आउटपुट में नहीं उठाएगा। उस केस में हम लोग left join का यूज़ करते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट, इसका Syntax देख लेते हैं। तो अब उसका Syntax देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी सिमिलर टू आपका inner join जैसा ही Syntax है। सबसे पहले आप सेलेक्ट करोगे कॉलम के नेम या नेम्स, उसके बाद फ्रॉम टेबल ए, उसके बाद किस टाइप का ज्वाइन करना है, है ना। तो हम लोग बोलेंगे left join टेबल बी। उसके बाद आपको बताना है कि वो ज्वाइन कैसे करना है आपको। तो मैं चाहता हूँ on table A dot column का नाम। जैसे पिछले वाले ज्वाइन में, inner join में मैंने आपको बताया था कि आप टेबल ए या टेबल बी कोई भी आगे पीछे लिख सकते हो, है ना। बट यहाँ वैसा नहीं होगा आपका। लेफ्ट और right join में आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा, जो भी आपका सबसे पहले टेबल लिखोगे उसके ऊपर आपका ज्वाइन काम करेगा। तो मैंने सबसे पहले टेबल ए लिखा है, तो मेरा जो लेफ्ट है वो मेरा लेफ्ट हो जाएगा टेबल ए, ठीक, और जो राइट साइड में है वो टेबल बी मेरा राइट साइड वाला हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। तो मैंने लिखा है table A dot column name equal to table B dot column name. Column name दोनों में सेम होगा, कॉमन होना चाहिए वैल्यूज़ उसके अंदर, ठीक है। और फिर यहाँ पे इसका Example है, तो एक बार इसको भी Example हम लोग SQL में चला के देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने सेम Example वाली क्वेरी यहाँ पे लिख दी है, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कस्टमर, जिसको हम लोग बोल रहे हैं सी एज सी बोल रहे हैं, और left join लगा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। लास्ट टाइम इनर किया था, इस बार left join payment टेबल, और यहाँ पे जो पेमेंट टेबल है उसको पी डिक्लेयर किया है। तो ज्वाइन कैसे लगाना है, C dot customer I D is equals to P dot customer I D. इसका मतलब जो आपको नीचे दिख रहा है ना, ये ये मेरा लेफ्ट टेबल है कस्टमर, ये नीचे जो मैंने दिखाया आपको ये मेरा कस्टमर टेबल है, ये एज इट इज़ रहेगा, इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं होगा। राइट साइड में इसके साथ डेटा आएगा। अगर वो कस्टमर आईडी वन वहाँ मिलता है राइट में तो आ जाएगा, टू मिलता है तो आ जाएगा, जो नहीं आएगा वो नल हो जाएगा, ठीक है। इसको चला के देखते हैं, तो आप देख सकते हो मेरा left left table as it is रहा, ठीक। ये चार कॉलम लेफ्ट टेबल के हैं, customer name, first name, last name और एड्रेस आईडी, चारों एज इट इज़ है। राइट साइड में जो हो रहा है वो राइट साइड में चेंज हो रहा है, तो राइट साइड में आप चेंज देख सकते हो, कस्टमर वन कस्टमर टू तो मैच हो रहा है, बट थ्री और फोर इनके पास नहीं है, तो वो क्या कर रहा है यहाँ पे नल वैल्यूज़ दे दे रहा है, यहाँ पे ब्लैंक वैल्यूज़ आ जाएंगी। बाकी सभी का जो भी डेटा मैच हो रहा है वो आपको मिल जाएगा, अमाउंट, मॉड, पेमेंट डेट, ठीक। ये आपका हो गया left join. और right join में सेम टू सेम ऐसा ही होगा, राइट टेबल का तो सारा डेटा रहेगा, मगर लेफ्ट टेबल में वही आएगा जो कि राइट के साथ कॉमन में है, ठीक है। इसको भी एक बार हम लोग पहले समझ लेते हैं, फिर इसको भी हम लोग रन करके देखेंगे। और right join में क्या होगा, आपको वो सारा डेटा मिलेगा जो कि राइट टेबल में है और जो कि आपका लेफ्ट टेबल के साथ कॉमन है, और जो कॉमन नहीं होगा उसमें नल वैल्यूज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप वेन डायग्राम देख सकते हो, टेबल ए और टेबल बी है, तो टेबल बी को अगर हम लोग राइट टेबल लेते हैं तो वो पूरा कलर्ड है, ठीक है। ये हो गया आपका वेन डायग्राम। राइट साइड के डायग्राम को भी एक बार समझ लेते हैं हम लोग अच्छे से।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो right join में मेरे पास दो टेबल है। टेबल ए में वन टू और थ्री वैल्यू है, टेबल बी में वन टू और फोर वैल्यू है, ठीक है। तो जो उसका आउटपुट होगा right join का, right join में मेरा राइट टेबल तो एज इट इज़ रहेगा, तो वन टू और फोर एज इट इज़ रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। थ्री नहीं आएगा क्योंकि थ्री मेरा राइट साइड में नहीं है, ठीक है, तो थ्री को हम लोग निकाल देंगे, वन आ जाएगा, टू आ जाएगा, दोनों कॉमन है। उसको प्ले करते हैं, अब आउटपुट देखो, आप आउटपुट देख सकते हो आप, मेरे पास वन आया, टू आया, फोर आया। क्यों? क्योंकि ये मेरे साथ राइट साइड में थे, थ्री नहीं आएगा, थ्री मेरा लेफ्ट टेबल में था बट राइट में नहीं है, तो उसको हम लोग ड्रॉप कर देंगे और यहाँ पे जो भी रिस्पेक्टिव वैल्यूज़ हैं वो आ गई, ठीक है। मेरे पास फोर का कोई वैल्यू नहीं था लेफ्ट साइड में तो वो नल है, बाकी दोनों एक्स वन और एक्स टू वैल्यूज़ आ गई। तो ये हो गया हमारा right join. जल्दी से इसका भी Syntax देख लेते हैं। तो इसका Syntax सब कुछ सेम है left join जैसा, बस आप ज्वाइन का जो टाइप है, जो नाम है वो आप लिखोगे लेफ्ट की जगह right join, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। इसमें भी सेम चीज़ का ध्यान रखना आप, जो टेबल ए और जो टेबल बी जो आप नीचे ज्वाइन कर रहे हो ऑन लिख के, उसका पोजीशन भी आपका डिपेंड करता है कि आउटपुट कैसा आएगा। अगर आपने स्वैप कर दिया तो आउटपुट बदल जाएगा। इस Example को भी हम लोग जल्दी से रन करके देख लेते हैं SQL में। तो ये हमारा लास्ट Example था, इसमें सब कुछ सेम रहेगा, बस यहाँ पे लेफ्ट की जगह हो जाएगा राइट, ठीक। अब इसको करते हैं रन। तो आप देख सकते हो जैसा मैंने आपको बताया था कि राइट टेबल में तो सारा डेटा होगा, ये कस्टमर आईडी राइट साइड का, इसमें आप देखो सारा कस्टमर का डेटा है, बट लेफ्ट में नहीं है। तो आप देख सकते हो वन और टू तो टेबल का जो डेटा है वो लेफ्ट में है तो वो आ गया है ना, बट राइट साइड में टेबल जो कस्टमर आईडी है वो एट, टेन और इलेवन, और ये लेफ्ट टेबल में नहीं है, है ना, इसलिए ये पूरा का पूरा ब्लैंक है, नल लिखा हुआ है। तो ये हो गया आपका right join. अब सबसे लास्ट ज्वाइन की बात कर लेते हैं, जिसको बोलते हैं हम लोग आउटर ज्वाइन। जो लास्ट ज्वाइन होगा वो है फुल ज्वाइन, या इसको हम लोग full outer join भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप नाम से ही समझ सकते हो फुल ज्वाइन का मतलब टेबल ए और टेबल बी दोनों को कंबाइन करके जो आपको आउटपुट मिलेगा उसके लिए हम लोग फुल ज्वाइन का यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप डेफिनेशन देख सकते हो, returns all records when there is a match in either of the right और लेफ्ट टेबल, ठीक है। दोनों में से किसी में भी अगर मिल जाए कोई भी डेटा, वो उठा के आपको आउटपुट में दे देगा। टेबल ए और टेबल बी आप वेन डायग्राम देख सकते हो, दोनों ही कलर्ड है। अगर इसको हम लोग डायग्राम की हेल्प से समझें तो आप देख सकते हो मेरे पास दो टेबल है, टेबल ए और टेबल बी। टेबल ए में क्या है मेरे पास वैल्यू वन, टू और थ्री, टेबल बी में वैल्यूज़ है वन, टू और फोर, ठीक। अब दोनों को अगर हम लोग ज्वाइन करते हैं तो अब आउटपुट देखिए कैसे आएगा। तो आप आउटपुट देख सकते हो, इसमें आया वन, टू, थ्री, फोर। इसने वन, टू, थ्री उठाया लेफ्ट टेबल से, और जो फोर वैल्यू था ये राइट टेबल में था, उसने सभी दोनों टेबल को मर्ज कर दिया और जो जो वैल्यूज़ उसको मिली वहाँ लिख दिया, और जो वैल्यूज़ नहीं मिली उनको ब्लैंक छोड़ दिया, मतलब नल वैल्यूज़ आ गया। इसका भी Syntax देख लेते हैं। तो इसका भी Syntax सब कुछ सेम होगा। इसमें सेलेक्ट कॉलम के नेम फ्रॉम टेबल ए, यहाँ पे आप लिखोगे full outer join, तो पोस्टग्रेस SQL में इसको लिखते हैं हम लोग full outer join, ठीक है। उसका टेबल बी का नाम, और कैसे ज्वाइन करोगे आप, same table A dot column का नाम is equals to table B dot column का नाम। इसमें भी जो आपका जो सीक्वेंस है लिखने का वो same to same inner join जैसा है, मतलब आप टेबल ए को आगे रख सकते हो और टेबल बी को आगे रख सकते हो, उससे फर्क नहीं पड़ेगा आपके आउटपुट पे। इसके Example को भी रन कर लेते हैं। तो ये आगे हम लोग SQL में यहाँ पे जहाँ राइट पे लिखा था right join, वहाँ पे आपको लिखना होगा full outer join, ठीक, बाकी सब कुछ एज इट इज़. अब इसको कर दो आप रन। अब आप आउटपुट देखो, जितना भी डेटा है दोनों टेबल में वो सारा यहाँ पे आपको दिख रहा है। मेरे पास टेबल ए में चार रोज ऑफ डेटा था, अब देखो यहाँ पे है customer ID one, customer ID two, customer ID three, customer ID four, चारों आ गया। बीच में जो डेटा आपको नल दिख रहा है वो इसकी वजह से दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे राइट साइड में कुछ टेबल, राइट साइड के टेबल में कुछ ऐसा डेटा था जो कि लेफ्ट में कॉमन नहीं था, वो आप देख सकते हो। Customer ID eight, customer ID ten और कस्टमर आईडी 11, उसका डेटा यहाँ पे है। लास्ट में जो थ्री और फोर है वो राइट साइड वाले टेबल में नहीं है, तो इसलिए वो यहाँ पे ब्लैंक छूटा है। तो जो भी डेटा मैच नहीं होगा एक दूसरे से ब्लैंक आएगा, बट दोनों टेबल के सारे कॉलम्स, सारे रोज आपको आउटर ज्वाइन में मिल जाते हैं या फुल ज्वाइन में मिल जाते हैं। तो ये हो गया आपका फुल ज्वाइन। तो ये हो गया आपके चार टाइप्स के जो मेजर JOINS थे, उसके बारे में हम लोगों ने उसको, उसकी डेफिनेशंस देख लिया, उसका Syntax देख लिया और फाइनली उसको हम लोगों ने एग्जाम्पल्स के हेल्प से भी सीख लिया, ठीक है। अब मैं आपको एक बार हाई लेवल बता देता हूँ कि कौन सा JOINS को कब यूज़ करना है। तो वो एक्चुअली डिपेंड करेगा आपकी यूज़ केस के हिसाब से। अगर आपको डेटा चाहिए सिर्फ लेफ्ट टेबल में जो आपका है सिर्फ वही डेटा चाहिए, तब आप left join का यूज़ करोगे। अगर आपको डेटा चाहिए कि जो दोनों टेबल में कॉमन हो, मुझे नल वैल्यूज़ नहीं चाहिए, दोनों टेबल में जो कॉमन हो वही चाहिए, तब आप inner join का यूज़ करोगे। और राइट का आप तब यूज़ करोगे जो आपको राइट टेबल का डेटा चाहिए। और अगर आप आउटर ज्वाइन यूज़ करोगे तो दोनों टेबल में जितना डेटा है वो सारा डेटा अगर एक साथ चाहिए आपको, तो फिर उस केस में आप आउटर ज्वाइन का यूज़ करोगे। तो यहाँ पे मैं आपके हेल्प के लिए कि आपको फ्यूचर में जब भी आपको JOINS को रिवाइज करना हो तो ये आप इस, इस शीट, इस शीट का हेल्प ले सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो सारे JOINS को एक्सप्लेन किया हुआ है और उनका Syntax भी दिया हुआ है, ठीक है। तो आप एक पेज में क्विक रिवीजन कर सकते हो। तो I hope आपको काफ़ी कुछ JOINS का क्लियर हो गया और आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे आपके JOINS और भी ज़्यादा क्लियर होते जाएंगे।